दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी बड़े प्लान की, क्योंकि हमारे के पेड यूज़र हैं, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है। और उनका ये मॉडल अगर हम बात करें एरिया की, सिक्सटी क्रॉस सेवेंटी, साठ बाई सत्तर स्क्वायर फीट में बना है। बहुत ही बेहतरीन सा प्लान आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक बेहतरीन से सात रूम डिज़ाइन है, अलग अलग सेपरेट लेट एंड बाथ डिज़ाइन है, साथ साथ आपका किचन डिज़ाइन है, मतलब सारी चीज़ें वो घर में जो भी सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। फ्रंट लुक की बात करें, फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको एक बेहतरीन सा बारंदा पोर्च टाइप का मिलता है। इन्हीं चीज़ों का डिस्कस करेंगे। बाउंड्री की बात करें वो भी आपको देखने को मिलता है। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप इसका हम डिस्कस करेंगे, स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक। आप बने रहें हमारी वीडियो पे लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, मैं लगातार आप लोगों को बताता रहता हूँ। उस पेड सर्विस में आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपसे मैं बात करूँगा, आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग Hause plan करता हूँ। वो हमारी एक पेड सर्विस है जिसमें आपको 50% पेमेंट एडवांस देना होता है, 50 बाद में। ये जो मॉडल आज मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये भी हमारे एक पेड यूजर ही है। तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं किसी भी मकान को डिज़ाइन करने के लिए। बशर्ते आपको ध्यान ये रखना है, पेमेंट आप तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, अन्यथा अन्य व्यक्ति को पेमेंट आप बिल्कुल ना करें। तो चलो आज का जो मॉडल है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम फ्रंट की बात करें तो फ्रंट के एलिवेशन आप देख लें, मैक्सिमम मैं जूम करता हूँ। ये दोस्तों पिलर देख रहे हैं, स्टाइलिश पिलर मैंने बनाए हैं। ये फ्रंट का डिज़ाइन है, ये देखिएगा आपका वी शेप का। और ये आपका यहाँ से अगर हम देखें ये बारंदा टाइप का आप देख पा रहे होंगे, ये पोस्ट टाइप का देख पा रहे होंगे, और ये आपकी रेलिंग है। तो इसी को मैंने जूम किया था, थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ आपकी, क्योंकि साइज़ काफ़ी बड़ा है। ये स्टेयर्स हैं, सामने रोड है जहाँ से आप ऊपर जाएंगे। तो अगर हम इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसको ग्राउंड फ्लोर दोस्तों, ये जो आप पिलर टाइप के देख रहे हैं आप थोड़ा इग्नोर कर दें, अभी ये हमारे डिजाइनिंग का पार्ट है। तो ये आप देखिएगा पूरा प्रॉपर तरीके से ये पीओपी का वर्क यहाँ पर किया गया है, ये पिलर डिजाइन किए गए हैं। मेन डोर ये है, ये विंडो आपको दोस्तों देख रहे हैं, दो विंडो इस तरफ, दो विंडो इस तरफ। तो अगर इन विंडो की साइज़ की बात करें तो इन साइज़ का लगभग में ये साढ़े तीन फीट बाई साढ़े पाँच फीट या तीन बाई पाँच आप लगवा सकते हैं, नॉर्मली होता है विंडो। और ये गेट है जो चार बाई सात फीट का लगा है मेन डोर। जैसे आप यहाँ से एंट्री करते हैं पूरा क्लोज्ड घर है, तो आप पूरे घर पर देखिएगा यहाँ पर आ जाता है। मैं एक एक चीज़ अभी डिस्कस करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पर इस साइड अगर हम बात करें तो दो बेडरूम मिल जाते हैं, दोनों बेडरूम में अलग अलग विंडो, अलग अलग आपका एक डोर दिया हुआ है। और सबसे पहले आपको जब आप मेन डोर से एंट्री करते हैं तो आपको हॉल मिल जाता है, उस हॉल में एंट्री करनी है। ये आपका बड़ा सा हॉल है, ये बहुत ही बड़ा दस पंद्रह बाई तीस फीट का है। इसमें आपको बीच में पिलर देने पड़ेंगे क्योंकि इतना लंबा बीम आपका नहीं टिक पाता है। वो बता दूंगा, टू डी प्लानिंग जब मैं करता हूँ वो सारी चीज़ें वहाँ पर मेंशन करके देता हूँ।
तो ये तो आपका हॉल हो गया, ये बेडरूम, एक ये बेडरूम, इनकी साइज़ वगैरह मैंने सारे टू डी में इंक्लूड कर रखे हैं, इनके लिए अलग अलग विंडो और डोर मैंने दिया है। इस साइड की बात करें तो यहाँ भी आपको एक बेडरूम मिल जाता है, आप इसे एज ए गेस्ट रूम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मेन डोर से अपने हॉल के बाद आप एंट्री करते हैं अपने आंगन में, तो उसके लिए ये डोर है, ये दो विंडो दिए है। जैसे आप आंगन में एंट्री करते हैं तो ये चारों तरफ दोस्तों ये देखिएगा नौ से दस फीट का बारंडा मैंने बना रखा है, चारों तरफ बना हुआ है। इसके चार पिलर, बीच में बड़ा सा आंगन है। आप यहाँ पर जाल रखवा सकते हैं, जिससे प्रॉपर तरीके से आपका वेंटिलेशन छत से होता रहेगा, क्योंकि बड़ा घर है, वेंटिलेशन का प्रॉब्लम होएगा। तो इसलिए आप यहाँ जो मैंने आंगन दिया इसमें आप जाल रखवा सकते हैं ऊपर से, जिससे ऊपर से धूप वगैरह आती रहे। चारों तरफ ये बारंदा दिया है। इसके बाद अगर हम इस इधर की बात करें तो इस साइड ये एक बेडरूम है, उसके लिए अटैच लेट एंड बाथ मैंने ये दिया है, ये बेडरूम या अटैच लेट एंड बाथ, और इस रूम के लिए अटैच लेट एंड बाथ ये दिया हुआ है। इस रूम के लिए अटैच लेट बाथ ये है, इसके लिए ये ये यहीं मैंने स्टेयर्स दिया है, इसी के नीचे आप अपना स्टोर रूम भी एक बना सकते हैं। हालांकि मैंने स्टोर रूम अलग से भी बनाया है। इसके बाद ये देखिएगा एक एरिया दिया है आपका किचन का, आप यहाँ पर ये बना सकते हैं। इसका ये बेडरूम है, इस बेडरूम के लिए लेट एंड बाथ ये है, और एक कॉर्नर पर बेडरूम है, उसके लिए लेट एंड बाथ ये मैंने अटैच दिया है। साथ ही साथ ये आपका एक बड़ा सा बेडरूम मिल जाता है, और इसके बगल में आपका एक बाथ, और ये इस वाले बेडरूम के लिए ये लेट एंड बाथ। तो आप देखिए मैंने टू डी में सारी चीज़ें मेंशन कर रखी हैं, और ये बीच में आपका आंगन और बारंदा चारों तरफ आपको देखने को मिल जाता है। ये पिलर खड़े हुए हैं, तो पूरा पिलर पे दोस्तों ये घर बना है। फ्रंट के एलिवेशन की बात करें तो फ्रंट का डिज़ाइन आपको ऐसा देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर ये है पूरा चारों तरफ चार फीट का बाउंड्री, फ्रंट से बाउंड्री, जिसका प्रॉपर तरीके से मैंने रेलिंग वगैरह लगा रखा है। और ये दोस्तों जो स्टेयर्स थी छत, छत पर जब आएंगे तो उसको मैंने ढकने के लिए एक गुमटी बना दी है। ये पूरा प्लान आपका देखिएगा प्रॉपर तरीके से देखने को मिल जाता है। मैं इसे थोड़ा सा और जूम करता हूँ, इससे आपको रियलिस्टिक भी इसका देखने को मिल जाए। तो ये पिलर है, और यहाँ पर देखिए देखिए बाउंड्री मैंने रेलिंग यहाँ पर लोहे का, आप स्टील का जिसका भी पसंद करें वो लगवा सकते हैं। तो प्रॉपर तरीके से प्लानिंग और ये पूरा आपका थ्री डी बनकर रेडी हो जाता है। टू डी मैं अपने जो हमारे पेड यूजर होते हैं उनको प्रोवाइड कर दे, इसका साइज़ वगैरह डायमेंशन वगैरह सारा मेंशन होता है। तो प्लान या वीडियो कैसा लगा हम कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे मॉडल से डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट है small house plan, वहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप इसका दोस्तों कॉस्ट जानना चाहते हैं कि इसमें कितना पैसा खर्च होगा मकान को बनाने में, तो उसका कॉस्ट की अगर हम एस्टिमेट करने के लिए आप मैंने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, उस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो मैं उसे डाउनलोड करना सिखा देता हूँ कि आप कैसे डाउनलोड करते तो कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के अपने मोबाइल फ़ोन पर आएंगे प्ले स्टोर पर, और प्ले स्टोर पर जैसे ओपन करते हैं इसमें आपको सर्च करना होगा small house plan.
मैंने ऑलरेडी सर्च किया तो मेरा एप्लीकेशन थोड़ा नीचे अभी दोस्तों आ रहा है, स्टार्टिंग है। तो आप नीचे आएंगे, हमारा लोगो आप जानते हैं, जो ऑफिशियल लोगो है हमारा, वहाँ पर जैसे आप नीचे आते हैं तो आपको मिलेगा हमारा एप्लीकेशन। देखिए मैंने लिंक फिलहाल डिस्क्रिप्शन में दिया, डायरेक्टली आप लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा एप्लीकेशन है, देखिएगा ये वाला लोगो है, इसे आप इंस्टॉल कर लें। मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पर पहुँच जाएंगे। आप जैसे जैसे ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपका ये स्ट्रक्चर पूरा ओपन हो जाता है। ये देखिएगा ये सारे ऑप्शन आपको दिए हैं। ब्रिक कैलकुलेशन, घर में आपके कितनी ईंटें लगेंगी, प्लास्टर में कितना मटेरियल लगेगा वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके कॉलम में कितना मटेरियल लगेगा, छत स्लैब में आपका कितना लगेगा, प्राइमर पुट्टी क्या लगेगा, बीम में क्या लगेगा, अलग अलग आप फाइंड आउट करके अलग अलग कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूँ स्लैब का। अगर आपको घर में स्लैब बनवानी है, छत बनवानी है, तो आप मतलब टोटल पहले आप लेंथ फाइंड आउट कर लें अपने स्लैब की, कि सपोज that एक हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है, लंबाई सपोज आपकी जो लेंथ है वो पचास फीट है और जो विड्थ है मान लो वो बीस फीट है स्लैब की, तो वो डाल दिए। स्लैब थिकनेस आप कितना दस इंची लेंटर डलवाना चाहते हैं स्लैब या बारह इंची जो भी। इसका मिक्सचर रेशियो आप कैलकुलेट कर लें, गिट्टी सीमेंट और मोरम का क्या रेशियो आप रखना चाहते हैं। एक बोरी अगर आप सीमेंट रखना चाहते हैं तो दो बोरी सीमेंट मोरम में पाँच बोरी ये वगैरह, वो भी आप जो देखते हैं। इसका डायमीटर ऑफ बार, तीन सूत का सरिया डालेंगे लेंटर में या स्लैब में या चार सूत का वो डालें। इसका डिस्टेंस बिटवीन बार, आप जो छत बनवा रहे हो उसमें जो सरिया पड़ेगा वो कितनी कितनी दूरी पर पड़ेगा वो डालना। मैंने छः इंच पर डाल दिया। कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं। सीमेंट कितना लगेगा, सैंड कितना लगेगा, एग्रीगेट कितना लगेगा, स्टील कितना लगेगा। अगर आपको रेट फाइंड आउट करना है तो रेट पर क्लिक करेंगे। आपके यहाँ जो ईंटें ईंटों का इस समय चल रहा होगा प्राइस वो आपको डालना है, क्योंकि अलग-अलग जगह दोस्तों ईंट वगैरह अलग-अलग होती है तो प्राइस अलग-अलग होते हैं, तो मैंने इसलिए यहाँ पर फिक्स नहीं किया है। जो भी आपके यहाँ चल रहे हैं वो सब प्राइस डालेंगे तो ग्रांड टोटल यहाँ पर एस्टीमेट आपको दिखा देगा। तो ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ से आप पूरा घर का आपने एस्टीमेट फाइंड आउट कर सकते हैं।
तो ये जानकारी या वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर कोई भी डाउट रह जाता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करें, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपसे मैं बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग house plan करता हूँ। तो चलो इस वीडियो की ब्रेक करते हैं। Thanks for watching.